नमस्कार, स्वागत है आपका। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अब जो सेना के वो अधिकारी या सेना के वो जवान जो कि रिटायरमेंट होकर वापस आएंगे, उनके लिए एक बड़ा फैसला किया है और ये बड़ा फैसला उनको एक सम्मानित नौकरी देगा जब वो सेना से रिटायर होकर आएंगे। क्योंकि सेना से रिटायर आने के बाद कई बार जो एक्स सर्विसमैन होते हैं वो या तो दुकान खोल लेते हैं, बैंक में काम करने लग जाते हैं, या कई बार उन्हें उस तरह का सम्मान नहीं मिल पाता है। सबसे बड़ी बात सम्मान की है, सम्मान नहीं मिल पाता है जिसके वो हकदार होते हैं। cm yogi ने यही सम्मान दिलाने के लिए अब समूह ख में, यानी कि ये समूह ग घ वाली नौकरियां नहीं होंगी जिसमें आप देखते हैं कि बहुत ज्यादा निचले दर्जे का तो नहीं कहूंगा, लेकिन बहुत ज्यादा क्लरिकल वर्क बहुत ज्यादा होता है, जिसमें कहीं ना कहीं वो सम्मान आप तलाशने की कोशिश करते हैं कि अगर हमने देश के लिए अपनी ज़िंदगी के अहम साल दिए हैं तो इसके बाद अगर हम चाहते हैं कि हम नौकरी करना चाहते हैं, ये ज़रूरी नहीं है हर एक के लिए मैंडेटरी नहीं होता है, कुछ लोग वीआरएस भी आ जाते हैं, इसके बाद भी वो काम करते रहते हैं या किसी अलग क्षेत्र से जुड़ जाते हैं, वो एक पूरी तरह से अलग बात है। लेकिन अगर कोई प्रॉपर सेना में काम कर कर आया, रिटायरमेंट लेकर, रिटायरमेंट की उसकी उम्र हो गई और रिटायर हो जाता है, तो फिर 5% आरक्षण उनके लिए लागू हुआ है और समूह ख के तहत भी अब उन्हें नौकरियां मिला करेंगी। इसके लिए जो बड़ी जानकारी सामने निकल कर आई है वो ये है कि इसे लागू करने के लिए जो है वो कार्मिक विभाग अधिनियम में बदलाव के लिए जो है वो एक मसौदा तैयार होगा और ये कैबिनेट में पास कराया जाएगा। जैसे ही ये मसौदा कैबिनेट में पास होता है, आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में जो है जो भी एक्स सर्विसमैन होंगे उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर है और उनको इससे काफी फायदा होने जा रहा है। आप लगातार जानते हैं कि देश के सैनिकों के साथ खासतौर पर रिटायरमेंट के बाद जो मैंने आपको बताया भी कि उस तरह की सम्मान वाली नौकरी उन्हें कई बार नहीं मिल पाती है या कई बार बेरोजगारी में ही जीवन व्यापन करना पड़ता है। कई बार जो रिटायरमेंट के जो पैसे होते हैं, जो अमाउंट होता है वो इतना ज़्यादा नहीं होता है कि आप उससे अपने बच्चों का खर्चा भी चला सकें या आप उनकी स्कूल की फ़ीस, कॉलेज की फ़ीस, घर का खर्चा, इसके अलावा तरह तरह के जो मिसलिनियस एक्सपेंसेस होते हैं उनको पूरा कर सके। और इस वजह से जब आप समूह ख के तहत नौकरी करते हैं उत्तर प्रदेश सरकार के अंदर, तो आपकी तनख्वाह भी अच्छी होगी और आपको सम्मानित नौकरी भी दी जाएगी। तो ये निश्चित तौर पर एक ऐसी स्टेज है जिसमें काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अलग अलग राज्य की सरकारों को उत्तर प्रदेश सरकार से ये सीख लेनी चाहिए। हमारा ऐसा मानना है कि देश का सैनिक जब देश के नाम अपनी ज़िंदगी के अहम साल कर कर आता है और उसके बाद भी जब उसको गुजारे के लिए एक रकम की भी ज़रूरत है जो कि बहुत बेसिक नीड है, और इसके साथ साथ सम्मानित नौकरी की भी ज़रूरत है, वो भी निश्चित तौर पर उसका पूरी तरह से हक बनता है। तो ऐसे फैसलों का स्वागत होना चाहिए। हम इस फैसले का स्वागत करते हैं। इसके साथ साथ अन्य राज्य सरकारों से भी हमारी ये गुजारिश है कि इस तरह के फैसले अन्य राज्य की सरकारें भी लें, ताकि देश का जो जवान है वो जब वो सेना में रहता है तो बहुत हाईली मोटिवेटेड रहता है, लेकिन जब वो सेना से रिटायर होकर आता है तो उसे इस बात की चिंता ना हो कि अब यहां से मेरा भविष्य क्या होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।